डार्क पिगमेंटेड और चैप्ड लिप्स। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं इन्हीं लिप्स के बारे में। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel Mehwish Dua products review. कैसे आप सब लोग? I hope everyone is good and doing well. तो गाइज़, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं लिप्स के बारे में। जी हाँ, हम चाहते हैं कि हमारे लिप्स बहुत ज़्यादा पिंक हों और बहुत ज़्यादा जो है ना प्लम्प हों, बेबी सॉफ्ट हों, लेकिन हमारे लिप्स उल्टे हैं, यानी कि डार्क हैं, पिगमेंटेड हैं, चैप लिप्स हैं और बहुत ज़्यादा ड्राई हैं। तो आज हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच पाए। तो बिना किसी देरी के let's begin with the video. की सारी इन्फॉर्मेशन आप अगर इन इन्फॉर्मेशंस को फॉलो करते हैं और साथ में इस रेमेडी को भी फॉलो करते हैं तो आपको रिजल्ट्स बहुत ज़्यादा बेहतरीन और बहुत ज़्यादा जल्दी मिल जाएंगे। तो सबसे पहला जो रीज़न है black dark pigmented dry lips के पीछे, वो है डिहाइड्रेशन। जी हाँ, डिहाइड्रेशन यानी कि पानी की कमी होना। हम कभी कभार पानी पीना भूल जाते हैं या पानी तो पीते ही नहीं हैं, जिसकी वजह से हमारे लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। जिस तरह हम हर चीज़ में पानी का इस्तेमाल करते हैं, जैसे अगर स्किन की कोई बात हो तो हमें पानी चाहिए, हेयर्स के मुताबिक पानी चाहिए। पानी हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है। आपको हमेशा हाइड्रेट रहना चाहिए और समर्स में तो हाइड्रेशन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कोई ऐसा काम करें हैं, फील्ड वगैरह या कुछ इस तरह का काम है, तो आप एक बात ज़रूर याद रखें कि अपने साथ अपनी पानी की बोतल ज़रूर कैरी करें ताकि आपको याद रहे कि मुझे पानी पीना ही पीना है। अगर आप इसको फॉलो करेंगे यानी कि पानी ज़रूर पिएंगे तो आपके लिप्स वैसे ही बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हो जाएंगे, उनकी ड्राइनेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी और आप बहुत ज़्यादा डिफरेंस देखेंगे। अच्छा जी, तो जो डिहाइड्रेशन है उसे हम कैसे ठीक कर सकते हैं? हमें दिन में छः से आठ ग्लास पानी तो पीना ही पीना चाहिए। ये हमें हाइड्रेट रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो जो लोग पानी नहीं पीते हैं उन्हें आज से पानी पीना स्टार्ट करना है और पूरे आठ या छः ग्लास दिन में पानी के ज़रूर पीने हैं। इनसे उनके लिप्स ड्राई नहीं होंगे और बहुत ज़्यादा जो स्किन प्रॉब्लम्स, हेयर प्रॉब्लम्स वो सब दूर हो जाएंगी। इसलिए आपको पानी पीना ही पीना है। सेकेंड प्रॉब्लम है स्मोकिंग। जी हाँ, कभी कभार जो लोग स्मोक करते हैं, स्मोकिंग की वजह से भी उनके लिप्स जो है वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाते हैं, पिगमेंटेड हो जाते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है डार्क पिगमेंटेड चैप्ड लिप्स के पीछे। अब जो तीसरा प्रॉब्लम है वो ये है चाय और कॉफ़ी।
मेन प्रॉब्लम चाय और कॉफ़ी नहीं है, मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि आप चाय और कॉफ़ी स्टॉप कर दें, आप पिएँ, लेकिन हम कभी कभार गरम गरम चाय पीने के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं। हम चाहते हैं कि बस गरम गरम चाय ही हम जल्दी से पी लें और बहुत ज़्यादा मज़ा लें इस बात का, लेकिन ये आपके लिप्स के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। हमारे लिप्स के ऊपर जो स्किन, जो हमारे लिप्स की स्किन है ऊपर की तरफ, उसका लेयर बहुत ज़्यादा थिन है, बहुत ज़्यादा पतला है। तो जब हम गरम गरम चाय पीते हैं तो वो हीट जो हमारे लिप्स को मिलती है उनकी वजह से हमारे लिप्स जो है फटना स्टार्ट हो जाते हैं। आपने देखा होगा कि हमारे लिप्स में जो है वाइट वाइट लाइंस होती हैं, लाइक डेड स्किन जो है वो अलग से निकल रही होती है, दिख रही होती है, that is chapped lips. तो ये जो आप गरम गरम चाय कॉफ़ी पीते हैं ये भी उसका मसला है। हाँ, आप उसे थोड़ा सा जो है नॉर्मल पिएंगे तो आप इस प्रॉब्लम से बच बचेंगे। बिल्कुल भी गर्म नहीं पीना है, नॉर्मल पिएं। तो ये भी एक जो है रीज़न है चैप्ड ब्लैक लिप्स के पीछे। नंबर फोर जो रीज़न है वो है लिपस्टिक। काफ़ी सारे लोगों को लिपस्टिक लगाना बहुत ज़्यादा पसंद है, लाइक वो चाहते हैं कि वो different different lipstick, different different dress वगैरह इन सब चीज़ों के साथ लगाते रहें और you know उनके लिप्स ब्यूटीफुल दिखें। लेकिन ब्यूटीफुल दिखने के बजाय वो और भी ज़्यादा बैड कंडीशन में जा सकते हैं। लिपस्टिक हमारे लिप्स को बाहर से तो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल दिखाती है, लेकिन उसका जो केमिकल रिएक्शन हमारे जो लिप्स पे होता है वो बहुत बुरी तरीके से होता है। तो आपने करना यह है कि अगर आप कोई इवेंट में जा रहे हैं या कहीं पार्टी वगैरह में या कहीं पर भी लिपस्टिक वेयर करके लिपस्टिक लगा के जा रहे हैं तो वो जितना भी लंबा काम है आपको, आप जैसे ही घर पर आएँ सबसे पहला काम आपको यही करना है कि अपनी लिपस्टिक रिमूव करनी है सबसे पहले। और कभी कभार हमें लिपस्टिक को स्किप भी करना चाहिए, हमेशा लिपस्टिक नहीं वेयर करना चाहिए, लेकिन अगर आप करते हैं तो काम ख़त्म होने के बाद आपको फ़ौरन ही लिपस्टिक को जो है रिमूव कर दें। फिफ्थ प्रॉब्लम है लिप्स का, वो है सलाइवा यानी कि लिप लिकिंग। हम यह प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन है, हर कोई ही लिप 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 लिकिंग करता है, जो कि आपके लिप्स के लिए अच्छा नहीं है। हमारे लिप्स जब भी हमें लगता है कि ये थोड़े से ड्राई हो गए हैं तो हम फ़ौरन ही लिप लिक कर लेते हैं, या फिर जैसे कि हमें लगता है कि बहुत ज़्यादा डल लग रहे हैं तो हम लिप लिकिंग कर लेते हैं कि ये एज अ मॉइस्चराइज़र वर्क करता है, लेकिन नहीं, लिप लिकिंग जो है ये बिल्कुल भी अच्छा काम नहीं है। ये आपके लिप्स को जो है ड्राई और भी ज़्यादा करता है। आप जो है नोटिस करेंगे कि आपने जैसे ही लिप लिकिंग की है तो दो तीन सेकंड्स के बाद आपके लिप और ज़्यादा ड्राई हो गए हैं। तो आपको ये स्टेप अवॉइड करना है, बहुत ज़्यादा कॉमन प्रॉब्लम है और थोड़ा सा मतलब हमें प्रॉब्लम होता है कि हम स्टॉप करें अपनी इस हैबिट को, लेकिन हमें स्टॉप करना है क्योंकि इससे भी हमारे लिप्स बहुत ज़्यादा डार्क होते हैं, बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चैप्ड हो जाते हैं, ड्राइनेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप इस प्रॉब्लम को भी अगर आप जो है रोकेंगे अपनी इस हैबिट को भी तो आपको बहुत ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट्स मिल सकते हैं। आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, जो सोल्यूशन शेयर करने वाली हूँ वो भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है लिप्स पे, जो कि है सन रेज यानी कि धूप। हम जब बाहर जाते हैं, काफ़ी सारा काम हमारा ऐसा है जो कि बाहर का ही है और हमें ज़्यादा देर जो है बिल्कुल सन में रहना होता है, यानी ओपन फील्ड में रहना होता है, तो उसकी वजह से भी जो सन की रेज़ हमारे लिप्स पर पड़ती हैं वो हमारे लिप्स को डार्क करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो जो ये प्रॉब्लम है, आप जब भी बाहर जाएँ तो आप जो एस पी एफ़ अपने फेस पे अप्लाई करते हैं वही अपने लिप्स पे अप्लाई करें। फिर उसके बाद अगर आपको कोई लिपस्टिक अप्लाई करना है या lip balm या कुछ भी अपने लिप्स पे अप्लाई करना है तो आप अप्लाई करें, इससे भी आपका प्रॉब्लम है जो दूर हो जाएगा। जैसे हमारी स्किन को एस पी एफ़ की ज़रूरत होती है, सन के टाइम हम लगा के जाते हैं कि हमारा कलर वगैरह जो है रंग कलर डार्क ना हो जाए। इसी तरह आप लिप्स पे भी अप्लाई करें और उसके ऊपर आप कोई lip balm, लिपस्टिक या कुछ भी अप्लाई करना चाहते हैं अप्लाई करें, इससे भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और आपके लिप्स जो है वो डार्क नहीं होंगे या फिर जो है चैप नहीं होंगे, पिगमेंटेड नहीं होंगे। अगर आप इन सारी चीज़ों को नोट डाउन कर लें और इन चीज़ों को फॉलो करना स्टार्ट कर दें, बस इन्हीं से आपको बेहतरीन रिजल्ट मिल जाएगा। लेकिन अब हम चलते हैं अपनी होम रेमेडी की तरफ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारे लिप्स पे स्किन उतर रही होती है, कोई डेड स्किन होती है हमारे लिप्स पे, ये scrub उसे अच्छे से रिमूव कर देगा। यानी आपके जो लिप्स हैं वो इस scrub को यूज़ करने के बाद सॉफ्ट हो जाएंगे और आप बहुत ज़्यादा प्लम्प आपको जो है दिखेंगे आपके लिप्स। तो अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेमेडी से। तो जो हमें पहली चीज़ चाहिए वो है बाउल, जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इस पूरी रेमेडी में, इसके बगैर कुछ नहीं हो सकता। तो हमें ये तो चाहिए ही चाहिए, ये मेन इंपॉर्टेंट है। अब हम रेमेडी बनाना स्टार्ट करते हैं। अब हमें जो फर्स्ट इंग्रेडिएंट चाहिए वो है rice flour. Rice flour बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है हमारे लिप्स के लिए। आ, कुछ कुछ जो चीज़ें हैं काफ़ी ज़्यादा हार्श हैं, जैसे शुगर वगैरह, ये सारी चीज़ें हम यूज़ नहीं कर रहे हैं। ये rice flour as a scrub भी काम करेगा। फिर दूसरा, ये बहुत ज़्यादा जो है सख्त भी नहीं है, हार्श भी नहीं है, आपकी लिप्स को जो है इतना ज़्यादा यानी आपकी लिप्स को नुकसान नहीं पहुंचाएगा, इसलिए हम इसे यूज़ करेंगे। तो अब हम इसे ऐड करते हैं अपने बाउल में। तो आप जो है अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ऐड कर लें। मैं यहाँ पर ऐड करूँगी वन एंड फोर्थ जो है टीस्पून। सो ये देखें, हमें थोड़ा सा ही बिल्कुल बनाना है, इसलिए मैं थोड़ा सा ही यूज़ कर रही हूँ लिप्स के हिसाब से। तो आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से इसे ऐड कर सकते हैं। अब जो हमारा सेकंड इंग्रेडिएंट है इसमें वो है rose water. जी हाँ, rose water बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। इसे हम हर फेशियल या कुछ भी बनाते हैं अपनी स्किन के लिए तो इसे यूज़ करते हैं। इसी तरह हमें लिप्स में भी इसे लिप्स पे भी इसे यूज़ करना है, इसलिए हम इसे scrub में ऐड करेंगे ताकि हमारे लिए जो है यूज़ करना आसान हो जाए। तो वही जो सेम क्वांटिटी मैंने यूज़ की है फ्लावर के लिए, rice flour के लिए, सेम मैं यूज़ करूँगी यहाँ पर rose water की।
आपको एक परफेक्ट scrub में इसे कन्वर्ट करना है। याद रखें कि ये ना ही ज़्यादा थिन हो ना ही ज़्यादा थिक हो, एक अच्छा सा scrub बना लें बस, जो हमारे लिप्स पे इजीली scrub हो सके। अब जो हमने इसमें थर्ड चीज़ ऐड करनी है वो है ये glycerin. अब हम इसमें glycerin ऐड करेंगे। मेरे पास जो glycerin है वो लेमन मिक्स है। अगर आपके पास सिंपल है या कुछ भी है आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हाँ glycerin वो होना चाहिए। तो अब हम glycerin के जो है टू टू थ्री ड्रॉप सिर्फ ऐड करेंगे। One two and three four, okay done. तो हमने अब इसमें अपना glycerin भी जो है ऐड कर दिया है। अब हम इस जो हमने बनाया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि हमारा जो है अच्छा सा scrub रेडी हो जाए। सो गाइज़, ये रहा हमारा scrub जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे से फॉर्म में है और बिल्कुल रेडी है स्क्रबिंग के लिए। अच्छा, अगर आप मेरी क्वांटिटी के हिसाब से इसे ऐड करते हैं और आपको लग रहा है कि ये थोड़ा सा थिन हो गया है तो आप rice flour की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा रख सकते हैं। तो जो हमारा ये फर्स्ट स्टेप है ये कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ आपको इसे अप्लाई कैसे करना है। आपको पहले अपने लिप्स को पूरा क्लीन कर लेना है। कोई lip balm, कोई लिपस्टिक या कुछ भी क्रीम मॉइस्चराइज़र आपके लिप्स पे अप्लाई नहीं होना चाहिए। बिल्कुल क्लीन लिप्स होने चाहिए। और इसके बाद आपको इसे scrub को अप्लाई करना है और हल्के हल्के हाथों से फिंगर की हेल्प से मसाज करना है। याद रखिए आप इसे बिल्कुल भी रगड़े मत। आप जितना ज़ोर ज़ोर से इसे रब करेंगे अपने लिप्स पे उतने ज़्यादा लिप्स जो है आपके क्रैक होना स्टार्ट हो जाएंगे। हल्का नॉर्मल नॉर्मल आपको ईजिली आराम आराम से जो है करना है, हमें कोई जल्दी नहीं है, हम आराम आराम से इसे करेंगे और हमारा scrub का स्टेप जो है कंप्लीट हो जाएगा। ये आपको क्या बेनिफिट पहुंचाएगा, ये जो आपके लिप्स में ब्लड सर्कुलेशन है वो इम्प्रूव हो जाएगा, जिससे जो है लिप्स की डार्कनेस कम हो जाएगी, पिगमेंटेड लिप्स इससे रिमूव हो जाएंगे। जो ड्राइनेस है, जो डेड सेल्स हैं, जैसे स्किन है, किसी किसी को बहुत ज़्यादा आदत होती है कि आपकी जब भी स्किन जो है उतर रही है तो वो सिर्फ फिंगर की हेल्प से इस तरह उतारते हैं। तो वैसे आपको नहीं करना है, वो आपकी स्किन है, आपको जो है उससे पोलाइट होना है, इसलिए उस तरह से उसे ना उतारें। ये scrub यूज़ करें, आराम से उसे उतार देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा और आपको कोई भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। तो ये तो हो गया हमारा फर्स्ट स्टेप। अब सेकंड स्टेप की तरफ जो कि है mask. सेम बाउल हमने ले लिया है, हमारे पास बाउल आ चुका है। अच्छा, mask हमारे लिप्स पे क्या करेगा, जैसे हम अपने फेस पे mask अप्लाई करते हैं वैसे ही हमें अपने इसे लिप्स पे भी अप्लाई करना है। जो डार्कनेस है वो mask लगे रहने की वजह से सारी जो है रिमूव हो जाएगी। पिगमेंटेड लिप्स जिसके हैं वो भी जो है ये सॉल्व कर देगा। जो चैप्ड लिप्स की बात करें तो वो हमने फर्स्ट स्टेप में कर लिया है, जो कि डेड स्किन थी वो हमने रिमूव कर ली है। तो अब mask की बारी है जो कि डार्कनेस को रिमूव करने में हेल्प करेगी। तो जो mask में हमने चीज़ें यूज़ करनी है, घर के खाना में इस्तेमाल होती है, हम खाते हैं, बहुत ही ईजी, हर घर में ही मिलेगा। तो चलिए अब चलते हैं अपने फर्स्ट इंग्रेडिएंट की तरफ। तो जो हमारा यहाँ पर फर्स्ट इंग्रेडिएंट हमारे पास है वो है curd. Curd हमारे लिप्स के लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा भरपूर अमेजिंग एक्टिविटीज़ हैं। ये डार्कनेस को रिमूव करता है, पिगमेंटेशन को रिमूव करता है। जैसे कि इसे बहुत ज़्यादा फेशियल्स में भी यूज़ किया जाता है डार्कनेस, पिगमेंटेशन और एक्नी के लिए। उसी तरह लिप्स की डार्कनेस, पिगमेंटेशन को रिमूव करेगा। तो अब जो है हम इसे भी ले लेते हैं। मैं तकरीबन हाफ आ स्पून, देख लें आप, हाफ आ स्पून मैंने यहाँ पर ले लिया है ये अपना योगर्ट यानी कि दही। अच्छा, आप मार्केट वाली जो है दही इस्तेमाल करें क्योंकि वो बिल्कुल इस तरह आपको मिलेगी, लेकिन अगर आप घर की इस्तेमाल करें तो उसमें थोड़ा लिक्विड होता है, तो आप उसे किसी कॉटन के कपड़े से स्टेन कर लें और फिर आपको जो है ये वाला पार्ट इस्तेमाल करना है, लिक्विड यूज़ नहीं करना इसमें बिल्कुल भी, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। अब जो हमें नेक्स्ट चाहिए वो है हनी। हनी के बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। हनी लिप scrub में तो भी यूज़ किया जाता है, लेकिन हम इसे mask में इस्तेमाल करेंगे। ये डार्कनेस को रिमूव करता है, आपकी स्किन को सॉफ्ट करता है, इसलिए हम लिप्स को अप्लाई करेंगे तो लिप्स हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे, डार्कनेस रिमूव करेगा, पिगमेंटेशन रिमूव कर देगा हनी हमारे लिप्स से। तो अब हम इसे इसका यूज़ करेंगे यहाँ पर। तो आप अपने अंदाजे से देख लें, हम यहाँ पर हमने हाफ वो यूज़ किया है, तो हम फोर टू थ्री ड्रॉप्स मेरे पास हैं हनी के, तो हम इसमें ये डाल देंगे। तो हमने अपने दो इंग्रेडिएंट इसमें जो है ऐड कर दिए हैं। तो जो हमारा थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है turmeric. तो मैं इसके अंदर जो है turmeric ऐड करने वाली हूँ। अच्छा, turmeric वाइटनिंग में बहुत ज़्यादा हमारे फेस को हेल्प करता है, लेकिन हम इसे अपने लिप्स पे यूज़ कर रहे हैं तो ये हमारे लिप्स पे भी काफ़ी ज़्यादा एक्टिविटीज़ शो करेगा, जो कि लिप्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। अच्छा, ये थोड़ा सा जो है हमारे फेस लिप्स को येलो भी कर देता है, तो हमें बिल्कुल पिंच पिंच से भी थोड़ा सा कम ही ऐड करना है, बिल्कुल पिंच से भी थोड़ा सा कम, क्योंकि इसका जो कलर है ये बिल्कुल फ़ौरन ही येलो येलो अपने कलर जो है मिक्स कर देता है, तो हमने इसमें थोड़ा सा ही ऐड किया है। तो आप भी इसको थोड़ा सा ही ऐड करें तो अच्छी बात है, ज़्यादा मत ऐड करें क्योंकि फिर वो येलो कलर प्रोवाइड करेगा आपके लिप्स को। हमें पिंक कलर चाहिए, हमें येलो नहीं चाहिए बिल्कुल भी, तो हम इसको थोड़ा ही ऐड करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लें, एक अच्छे से क्रीमी mask में कन्वर्ट कर। मेरा अच्छे से क्रीमी फॉर्म में रेडी हो चुका है हमारा mask, बहुत अच्छा है। आप इसे चाहे तो लिप्स के साथ साथ फेस पे भी अप्लाई कर लें, एक फेस केयर भी हो जाएगा आपका। लेकिन हम लिप्स के बारे में बात करें हैं तो हम इसे लिप्स पे ही भी लिप्स पे ही अप्लाई करेंगे। दो तीन मिनट, एक दो मिनट तक बस इसे अप्लाई करें और उसके बाद आप अपने जो है लिप्स को किसी कॉटन, वेट कॉटन की हेल्प से क्लीन कर लें।
आप टिश्यू, कॉटन, क्लोथ कुछ भी इस्तेमाल कर लें, बस आपको इसे क्लीन करना है, वॉश ना करें तो बेहतर रहेगा। बस हल्का गीला कपड़ा कुछ भी गीला लें और उससे लिप्स को जो है अच्छे से क्लीन कर लें। अब आप ये येलो कलर देखेंगे सिर्फ turmeric की वजह से आया है। और लास्ट स्टेप की तरफ जो कि है lip balm as a moisturiser. हमारे लिप्स को मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है, जैसे हमारी स्किन को, हेयर्स को, हैंड्स वगैरह, इन सब चीज़ों को मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है। उसी तरह हमारे लिप्स को भी मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है, जिससे वो हाइड्रेटेड रहेंगे, ड्राई नहीं होंगे और बहुत ही अच्छा जो है आपको रिज़ल्ट मिलेगा। हम इसमें beet root का जूस यूज़ करने वाले हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा डार्क कलर होता है। आपने देखा है जब भी हम उसे टच करते हैं तो वो अपना कलर जो है हमारे हाथों पर छोड़ देता है, जो कि बिल्कुल पिंक पिंक सा होता है। तो हम इसकी क्वांटिटी थोड़ी कम रख के इसे यूज़ करेंगे, इससे आपके लिप्स बहुत जल्दी पिंक हो जाएंगे, बिल्कुल नेचुरल पिंक। सो गाइज़, मैंने इसके अंदर अपने beet root का जूस जो है देखें ऐड कर लिया है। beet root हमें मस्ट यूज़ करना है क्योंकि ये पिंक कलर बहुत जल्दी प्रोवाइड करने में हेल्प करेगा। आपको इजीली मार्केट में वेजिटेबल्स पर जो है ये मिल जाता है, बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर हम इसका जो है दूसरी तरह जूस निकाल कर पीते हैं वो भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। पिंक पिंक जो है ये हमारी स्किन को ग्लो देता है बिल्कुल नेचुरली। लेकिन अभी हमें इसे लिप्स पे यूज़ करना है और थोड़ा जल्दी हमें चाहिए रिजल्ट्स, तो हम इसका जूस यूज़ करेंगे। ये भी बहुत ज़्यादा नेचुरल आपको pink lips provide कर देगा, परमानेंट नेचुरली pink lips. तो हमने इसमें ये ऐड कर लिया। अब जो हमें दूसरा इंग्रेडिएंट चाहिए वो है ऑयल। तो आप बटर या घी का यूज़ करें, वो बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा। लेकिन काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें घी की थोड़ी सी स्मेल आती है या बटर की थोड़ी सी स्मेल आती है या वो अच्छा नहीं लगता है, तो इसलिए मैं उनके लिए यहाँ पर कोकोनट ऑयल यूज़ कर रही हूँ। वो कोकोनट, आलमंड या ऑलिव ऑयल, इन तीनों में से कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। कोई सा भी जो उन्हें अच्छा लगता है ऑयल वो यूज़ करें, लेकिन घी और बटर बेस्ट है, मैं तो वही आपको रिकमेंड करूँगी, वो ऐड करें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप लोग वो अप्लाई नहीं करना चाहते हैं उसकी स्मेल, टेक्सचर या किसी प्रॉब्लम की वजह से, तो आप कोई सा भी ऑयल ले लें और उसे अप्लाई कर लें। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल ले लिया है। अब मैं इसे डाल दूँगी इसके अंदर। तो मैंने डाल दिया, मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब हमने इसे अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि आप देखेंगे कि beet root अलग हो जाएगा, ऑयल अलग हो जाएगा। जैसे ऑयल और वाटर का होता है कि थोड़े थोड़े अलग हो जाते हैं, इसलिए आप इसे थोड़ी देर ज़्यादा मिक्स, और जो हमारा ऑयल है वो मिक्स हो चुका है, बिल्कुल अच्छा सा lip balm create हो चुका है। अब आपने इस lip balm को जो है अपने लिप्स पे अप्लाई करना है एज अ मॉइस्चराइज़र, बेहतरीन वर्क करेगा। वन वीक के अंदर आपको रिजल्ट्स मिल जाएंगे। टीनेजर्स कोई सा भी एज इसे यूज़ कर सकता है क्योंकि बिल्कुल नेचुरल और अच्छे इंग्रेडिएंट्स हमने आज अपने पूरे थ्री steps में यूज़ किए हैं। आप देखेंगे कि डार्कनेस रिमूव हो गई है, पिगमेंटेड लिप्स नहीं है, चैप्ड लिप्स बिल्कुल नहीं है और बिल्कुल सॉफ्ट और पिंक जो है रिज़ल्ट में आपको ये मिलने वाला है। लिप्स पिंक और सॉफ्ट मिलने वाले हैं, मॉइस्चराइज लिप्स।
लेकिन जो मैंने आपको बाकी लाइफस्टाइल के सारे टिप्स बताए हैं, आप उसे भी साथ ही साथ फॉलो करें जल्दी रिजल्ट्स पाने के लिए। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर बताएं, नहीं तो आप इंस्टा और फेसबुक पे भी बता सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जहाँ वहाँ से जाकर मुझे जल्दी से फॉलो कर लें। और कितनी जल्दी आपको इसका रिज़ल्ट मिला है और कैसा मिला है वो भी बताना ना भूलें। तो मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।